नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपका फिर से स्वागत करते हैं कुछ नए प्रश्नों के साथ जो कि होंगे मध्यकालीन भारत के इतिहास से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। आएंगे एग्जाम्स में, आपके आने वाले जो एग्जाम्स हैं उसमें आने की चांसेस हैं, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा और स्वयं भी इन प्रश्नों को सॉल्व करने का प्रयास करिएगा। कुछ प्रश्न ऐसे होंगे जो आपके लिए पूछे जाएंगे और इनके आंसर्स आपको कमेंट में देने होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न, किस सुल्तान ने स्वयं को सिकंदर ए सानी दूसरा सिकंदर घोषित किया? तो दूसरा सिकंदर घोषित किया अलाउद्दीन खिलजी ने स्वयं को। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सर्वप्रथम कागज पर लिखी गई 1223 से 24 ईस्वी की हस्तलिखित पुस्तक कहाँ से उपलब्ध हुई? तो ये प्राप्त हुई गुजरात राज्य से। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भक्ति आंदोलन के प्रवक्ता नहीं थे? तो भक्ति आंदोलन से संबंधित हैं रामानंद, तुलसीदास, चैतन्य, लेकिन शंकराचार्य का संबंध नहीं है भक्ति आंदोलन से, इसलिए जो ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वास्को डिगामा भारत कब आया? तो वास्को डिगामा भारत कब आया, ये प्रश्न काफ़ी कॉमन है, आपको आना चाहिए। तो इसका जो राइट आंसर है वह है चौदह सौ अट्ठानबे में वास्को डिगामा भारत आया। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसके सम्मान में शाहजहां ने आगरा किले की मोती मस्जिद का निर्माण करवाया था? शाहजहां ने मोती मस्जिद का निर्माण किसके सम्मान में करवाया? तो जहां आरा के सम्मान में मोती मस्जिद का निर्माण करवाया गया। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट है और ये करवाया गया शाहजहां के द्वारा आगरा के किले में। अगला है, निम्नलिखित भारतीय शासकों में से अकबर के समकालीन कौन थे? तो अकबर के समकालीन जो है वो थी रानी दुर्गावती। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट है। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ अवस्थित है? तो विरूपाक्ष जो मंदिर है वह हम्पी में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट हो जाता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसका संबंध महमूद गजनवी से था? तो महमूद गजनवी से संबंध है अलबरूनी का। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके दर्शन को अद्वैत कहा जाता है? अद्वैत किसके दर्शन को कहते हैं? तो शंकराचार्य के दर्शन को कहते हैं अद्वैत। तो, तो ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विजय स्तंभ चित्तौड़ का निर्माण किसने कराया? तो विजय स्तंभ जो है चित्तौड़ में उसका निर्माण करवाया गया राणा कुंभा के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट हो जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने सबसे पहले सिक्का रुपया जारी किया? तो जो सिक्का है, जो रुपया है, वह जारी किया सबसे पहले शेरशाह ने, शेरशाह सूरी ने। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट हो जाता है। अगला प्रश्न है, अकबर के दरबार में प्रसिद्ध संगीतज्ञ तानसेन का निम्नलिखित में से कौन सा असली नाम था? तो तानसेन का असली नाम क्या था? तो उनका नाम था रामतनु पांडे। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट है, तानसेन का असली नाम रामतनु पांडे। अगला प्रश्न, अकबर का मकबरा कहाँ स्थित है? अकबरा का जो अकबर है उसका मकबरा कहाँ स्थित है? तो अकबर का मकबरा है सिकंदरा में। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब बाबर ने भारत पर आक्रमण किया तो दक्षिण भारत में विजयनगर साम्राज्य का शासक कौन था? तो जब बाबर ने भारत पर आक्रमण किया उस समय कृष्णदेव राय विजयनगर साम्राज्य के शासक थे। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भक्ति आंदोलन का प्रारंभ किया गया था। तो भक्ति आंदोलन की शुरुआत की थी अलवार संतों के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शासकों में कौन सा शासक अपनी बुद्धिमत्ता एवं पागलपन के लिए प्रसिद्ध था? तो जो है ये कौन सा शासक है जो अपनी बुद्धिमत्ता और पागलपन के लिए प्रसिद्ध था? वह था मोहम्मद बिन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस शासक के समय तंबाकू की खेती शुरू हुई? तो तंबाकू की खेती जो है वह शुरू हुई जहांगीर के समय में। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी इमारत फतेहपुर सीकरी में स्थित नहीं है? तो सलीम चिश्ती का मकबरा, मरियम भवन, पंचमहल, ये सब फतेहपुर सीकरी में स्थित हैं, जबकि जो मोती महल है वह फतेहपुर सीकरी में नहीं है। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट है। अगला है, तैमूर ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया? तो तैमूर ने नसरुद्दीन मोहम्मद के महमूद के समय में यहाँ पर भारत पर आक्रमण किया। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुप्रसिद्ध संगीतज्ञ द्वय तानसेन और बैजू बावरा किसके शासनकाल में सुविख्यात थे? तो ये सब लोग जो हैं अकबर के समय में विख्यात थे, तानसेन, बैजू बावरा आदि। अगला है, तराइन या थानेश्वर का द्वितीय युद्ध कब लड़ा गया? तो ग्यारह सौ बयानबे ईस्वी में तराइन का दूसरा युद्ध लड़ा गया। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन गुलरुखी के उपनाम से कविताएँ लिखा करता था? तो सिकंदर लोदी जो है वह गुलरुखी के नाम से कविताएँ लिखा करता था। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट है। अगला प्रश्न है, मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में कौन सा अफ्रीकी यात्री भारत आया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक के समय में इब्न बतूता नामक जो अफ्रीकी यात्री है वह भारत आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत की आधिकारिक भाषा क्या थी? तो दिल्ली सल्तनत की आधिकारिक भाषा थी फारसी। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट है। अगला प्रश्न है, दिल्ली सल्तनत के संबंध में सैयद वंश का संस्थापक कौन था? तो सैयद वंश का संस्थापक था खिज्र खान। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगलों की दरबारी भाषा निम्न में से क्या थी? तो मुगलों की दरबारी भाषा फारसी। Option number C right answer. Next question, कौन सा मकबरा द्वितीय ताजमहल कहलाता है? तो द्वितीय ताजमहल जो है वो कहलाता है राबिया उद दौरानी का मकबरा। ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट है। अगला प्रश्न है, महमूद गजनवी का दरबारी इतिहासकार कौन था? तो महमूद गजनवी का जो दरबारी इतिहासकार था उसका नाम था उतबी। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट है। निम्नलिखित में से किस भक्ति संत ने अपने संदेश के प्रचार के लिए सबसे पहले हिंदी का प्रयोग किया? तो इनमें से जो रामानंद हैं इन्होंने भक्ति संत के जो भक्ति आंदोलन है उसके प्रचार के लिए हिंदी भाषा का प्रयोग किया। अगला प्रश्न है, किस शासक ने विजयनगर के निकट नागलपुर नामक नगर की स्थापना की? तो नागलपुर नामक नगर की स्थापना की गई कृष्णदेव राय के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट हो जाता है। अगला प्रश्न है, पानीपत के प्रथम युद्ध जो कि 1526 ईस्वी में बाबर और इब्राहिम लोदी के हुआ, तो इसका मुख्य कारण क्या था? तो बाबर की जीत का मुख्य कारण क्या था? तो बाबर की जीत का मुख्य कारण था बाबर का तोपखाना और बाबर की सुशिक्षित व अनुशासित सेना। तो इसी की वजह से जो है पानीपत के प्रथम युद्ध में इब्राहिम लोदी के खिलाफ बाबर की जीत हुई थी। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट हो जाता है। अगला प्रश्न है, विजयनगर साम्राज्य के अवशेष कहाँ पर प्राप्त हुए? तो विजयनगर साम्राज्य के अवशेष हम्पी से प्राप्त हुए। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट है। अगला प्रश्न है, आदि शंकर जो बाद में शंकराचार्य बने उनका जन्म कहाँ हुआ था? तो उनका जन्म हुआ था केरल में। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट है।
अगला प्रश्न है, दारा शिकोह ने निम्नलिखित में से किस युद्ध में औरंगजेब से उत्तराधिकार की लड़ाई अंतिम रूप से हारी थी? तो वह युद्ध था सामूगढ़ का युद्ध। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही है। अगला प्रश्न है, प्रथम भक्ति आंदोलन का आयोजन किसने किया था? तो प्रथम भक्ति आंदोलन का आयोजन किया था रामानंद ने। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विदेशी यात्री औरंगजेब के समय भारत आया? तो औरंगजेब के समय भारत आया पीटर मुंडी नामक विदेशी यात्री। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट है। अगला प्रश्न है, अकबर के शासन में महाभारत का फारसी भाषा में अनुवाद किया गया, वह किस नाम से जाना जाता था? तो महाभारत का जो अनुवाद किया गया फारसी भाषा में वह रज्मनामा के नाम से जाना जाता है, रज्मनामा। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस युद्ध में एक पक्ष द्वारा प्रथम बार तोपों का उपयोग किया गया था? तो पानीपत के प्रथम युद्ध जो हमने आपको बताया था, पानीपत के प्रथम युद्ध में पहली बार जो है तोपों का प्रयोग किया गया। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट है। अगला प्रश्न है, किसके समय में मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत की रचना की? तो पद्मावत की रचना की गई शेरशाह के समय में, शेरशाह सूरी के समय में। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमीर खुसरो किसका दरबारी कवि था? तो यहाँ पर ये प्रश्न हम आपके लिए छोड़ते हैं क्योंकि ये काफ़ी बार हमने डिस्कस कर दिया है हमारी वीडियोस में। तो आपके लिए प्रश्न है, अमीर खुसरो किसका दरबारी कवि था? ऑप्शन आपके सामने है, मोहम्मद बिन तुगलक, हुमायूं, शेरशाह सूरी, अलाउद्दीन खिलजी। तो जो राइट आंसर है वो आप हमको कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगला प्रश्न है, वह कौन सा पहला भारतीय राजा था जिसने मोहम्मद गौरी को हराया? तो मोहम्मद गौरी को हराया था गुजरात का जो सोलंकी शासक था मूल राजा द्वितीय, उसने जो है सबसे पहले मोहम्मद गौरी को हराया था। अगला प्रश्न है, सम्राट अकबर द्वारा जिसको जरी कलम की उपाधि से अलंकृत किया गया वह कौन था? तो वह था मोहम्मद हुसैन। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट है। अगला प्रश्न है, किस शासक ने सर्वप्रथम शासन को विभिन्न प्रांतों में बांटा? तो वह शासक था शेरशाह सूरी, जिसने अपने शासन को विभिन्न प्रांतों में बांटा। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सती प्रथा की भर्त्सना करने वाला मुगल सम्राट कौन था? तो सती प्रथा को जो है जिसने यहाँ पर अकबर ने सती प्रथा का विरोध किया, तो ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट है।
अगला अगला प्रश्न है, रामानुज के समर्थक वैष्णव कहलाए, उनके विचारों के कट्टर समर्थक कौन थे? तो उनके विचारों के कट्टर समर्थक थे रामानंद। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेरशाह सूरी का मकबरा कहाँ स्थित है? तो शेरशाह सूरी का मकबरा स्थित है सासाराम में। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट है। अगला प्रश्न है, किस मुगल सम्राट के काल में इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में अपना सर्वप्रथम कारखाना स्थापित किया? तो जहांगीर के समय में जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसने अपना पहला कारखाना स्थापित किया। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहमनी राज्य की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो ये की गई थी अलाउद्दीन हसन के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट है। तो दोस्तों यहाँ पर आज के वीडियोस में हमने काफ़ी जो है प्रश्नों को डिस्कस किया है और इनमें से बहुत सारे प्रश्न जो हैं काफ़ी महत्वपूर्ण भी आपके लगे होंगे। तो इस तरह से यहाँ तक हमारे साथ वीडियो को देखने के लिए और इन प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में। तब तक यदि आपको चैनल सब्सक्राइब करना है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं। Thank you very much.